अब हम देखते हैं लैंथेनाइड तत्वों के उपयोग। तो विभिन्न प्रकार की मिश्र धातुएँ बनाने के लिए लैंथेनाइड तत्वों का उपयोग किया जाता है और इनकी जो मिश्र धातुएँ हैं वो काफ़ी मजबूत, कठोर होती हैं, जिसका उपयोग विभिन्न प्लेटें तथा पाइप बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। लैंथेनाइड तत्वों का एक महत्वपूर्ण गुण है, इनके द्वारा ये मिश्र धातु बनाई जाती है। मिश्र धातु जिसे हम इंग्लिश में लिखेंगे M I S C H, मिश्र मेटल, और बनाने में इनका उपयोग होता है। मिश्र मेटल अलग-अलग लैंथेनाइड तत्वों के बनते हैं, जिसमें कि कोई भी लैंथेनाइड जो धातु है वह लगभग 95% तक होती है तथा इसमें 5% के लगभग आयरन इसमें मिलाया जाता है। और इसके अलावा कुछ अल्प मात्रा में कुछ अधातुएँ तथा धातुएँ जैसे कि कार्बन, सल्फर, कैल्शियम या एल्यूमिनियम की बहुत ही सूक्ष्म मात्रा मिलाई जाती है और इस सबको मिलाकर मिश्र मेटल तैयार होता है। और फिर इस मिश्र मेटल का उपयोग विभिन्न धातुओं के साथ मिश्रित करके फिर से मिश्र धातुएँ बनाई जाती हैं, जैसे कि मैग्नीशियम के साथ मिश्रित करके मिश्र धातु तथा मैग्नीशियम, इसको मिश्रित करके एक फिर से नई प्रकार की मिश्र धातु बनाई जाती है, जिसका उपयोग यहाँ पर बंदूक की गोली या कवच तथा हल्के फ्लिंट बनाने में इनका उपयोग होता है। इसके अलावा हम देखें कि बहुत सारे जो लैंथेनाइड के ऑक्साइड होते हैं, इनके ऑक्साइडों का उपयोग पेट्रोलियम के जब हम भंजक आसवन इसका करते हैं तो उस समय इनका उपयोग उत्प्रेरक के तौर पर किया जाता है। इसके अलावा इनके बहुत सारे ऑक्साइडों का उपयोग स्फुरदीप्ति उत्पन्न करने के लिए बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक जो उपकरण होते हैं, जैसे कि टेलीविज़न के पर्दे पर आप चमक जो देखते हैं, उसके लिए इनके ऑक्साइडों का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्य हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद हम देखेंगे एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्यों के गुणों के विषय में। f ब्लॉक तत्वों में एक्टिनियम 89 के बाद आने वाले 14 तत्वों को हम एक साथ एक्टिनाइड्स कहते हैं और इन सदस्यों में एक्टिनाइड के बाद थोरियम से लेकर लॉरेंशियम, थोरियम 90 से लेकर लॉरेंशियम एक सौ, वन हंड्रेड थ्री तक के सदस्य इसमें शामिल होते हैं। सभी एक्टिनाइड्स, यदि हम लैंथेनाइड से इनकी तुलना करें तो हम देखते हैं कि एक्टिनाइड्स सभी रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं। और यहाँ पर हम देखें कि जो शुरू के प्रारंभिक जो एक्टिनाइड्स तत्व हैं उनकी अर्धायु काल तो कुछ अधिक होता है अपेक्षाकृत, लेकिन बाद के जो सदस्य हैं, जो भारी सदस्य हैं, उनके जो अर्ध आयु काल है वह लगभग एक दिन से लेकर केवल तीन मिनट तक भी होता है। जैसे कि लॉरेंशियम, लॉरेंशियम 103, इसका जो अर्ध आयु काल होता है वह सिर्फ तीन मिनट होता है, यानी कि यह सिर्फ तीन मिनट के लिए अब अस्तित्व में रहता है। और चूंकि यह रेडियो एक्टिव तत्व है अतः इसमें से अल्फा, बीटा, गामा किरणें इसमें से निष्कासित होती रहती हैं और वह सिर्फ तीन मिनट में अस्तित्व में रहने के बाद वो दूसरे नाभिक में परिवर्तित हो जाता है। और यही इनकी जो मात्रा है रेडियो एक्टिव तत्व, इनकी बहुत ही अल्प मात्रा बनाई जाती है, नैनोग्राम में इनका, इनकी मात्रा होती है जिसे बनाया जाता है। और चूंकि और साथ ही साथ ये रेडियो एक्टिव भी होते हैं, इसलिए इनके अध्ययन में, इनके गुणों के अध्ययन में काफ़ी कठिनाई आती है। तो इसके बाद हम देखते हैं इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में हम देखें कि पहला सदस्य यदि हम लें, जो लेंथेनाइड श्रेणी के पहले जो तत्व आता है वो है एक्टिनियम, और एक्टिनियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह होता है six d one seven s two. इसके बाद से थोरियम से हमारी एक्टिनाइड श्रेणी प्रारंभ होती है और थोरियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है six d one seven s two. क्योंकि यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जो इलेक्ट्रॉन हैं वह n minus two F ऑर्बिटलों में भरे जाते हैं। सबसे बाह्यतम कोश जिसको हम एन कोश कहेंगे वह है यहाँ पर एस सेवन एस है। उसके बाद वाली कोश यानी कि एन माइनस वन कोश है वह यहाँ पर है सिक्स डी तथा एन माइनस टू कोश है वह है यहाँ पर फाइव एफ। तो यहाँ पर जो, जो f ब्लॉक तत्वों में जो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं वो n minus two F सब कोश में भरे जाते हैं। इसके बाद हम देखें कि प्रोटेक्टिनियम, प्रोटेक्टिनियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है ये five S F two six d one seven s two होता है। इसके बाद आता है यूरेनियम। यूरेनियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी हम देखेंगे, एफ में एक इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाएगी और यह हो जाता है five f three six d one seven s two. इसके बाद आता है नेपच्यूनियम। नेपच्यूनियम में का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है यहाँ पर five f four six d one seven s two तथा इसके बाद हम देखें जो प्लूटोनियम है, प्लूटोनियम में यहाँ पर डी में इलेक्ट्रॉन जाने बंद हो जाते हैं और ये जो इलेक्ट्रॉन होता है वह फाइव एफ सिक्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, यानी कि फाइव एफ में ये शिफ्ट हो जाते हैं और इसके बाद जो सेवन एस में दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होते हैं। इसके बाद आता है एमेरेंशियम। एमेरेंशियम में हम देखें इसका जो विन्यास है वो होता है five f seven seven s two, जो कि एक स्थायी विन्यास होता है।
इसके बाद अगला तत्व है यहाँ पर क्यूरियम। क्यूरियम में भी हम देखें कि जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह five F eight seven S two होना चाहिए, लेकिन अधिक स्थायी विन्यास यानी कि फाइव एफ सेवन प्राप्त करने के लिए इनमें जो अगला इलेक्ट्रॉन होता है वह सिक्स डी वन में चला जाता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाता है five F seven six d one seven S two. इसके बाद हम देखें कि अगला तत्व आता है बर्केलियम। बर्केलियम में ये विन्यास होता है five F nine seven S two. फिर इसके बाद आता है कैलिफोर्नियम। कैलिफोर्नियम में का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह होता है five F ten seven S two. इसके बाद है आइंस्टाइनियम। ये जो तत्व का नाम है महान वैज्ञानिक आइंस्टाइन के नाम पर दिया गया है और आइंस्टाइनियम इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह है five F eleven seven S two. इसके बाद आता है फर्मियम। फर्मियम जो कि 100 परमाणु क्रमांक वाला तत्व है और इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह है five F twelve seven S two. इसके बाद आता है जो 101 परमाणु क्रमांक 101 और यह है मेंडलीवियम, जो कि आवर्त सारणी के जनक या पितामह जिन्हें हम कहते हैं वह है उनके उनको मेंडलीव के नाम पर ये नाम दिया गया है उनको सम्मानित करने के लिए। और ये इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो होता है five F thirteen seven S two. इसके बाद आता है नोबेलियम, यह भी वैज्ञानिक के नाम पर है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है five F fourteen seven S two. यह काफ़ी स्थायी विन्यास है। और इसके बाद जो अंतिम तत्व होता है एक्टिनाइड श्रेणी का 103 जिसका परमाणु क्रमांक है और यह होता है लॉरेंशियम। लॉरेंशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो यहाँ पर फाइव एफ फोर्टीन चूँकि यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं इसलिए जो अगला इलेक्ट्रॉन है वह सिक्स डी वन में चला जाता है और दो इलेक्ट्रॉन इसमें पहले से भरे हुए होते हैं वो सेवन एस टू होता है। तो इस तरह से हम देखें कि जो इन तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है उसमें सेवन एस टू अवस्था सभी के लिए स्थायी है या सामान्य है। कहीं कहीं पर हम देखें कि फाइव एफ ऑर्बिटल तथा यहाँ पर सिक्स डी ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में अनियमितता देखने को मिलती है और उसके पीछे वही कारण है जो हमने लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों में देखा था, वह है स्थायी विन्यास प्राप्त करना। जहां पर भी एफ जीरो, एफ सेवन तथा एफ फोर्टीन विन्यास प्राप्त होता है तो वहां पर ये तत्व इसी अवस्था में रहना चाहते हैं और इसलिए जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है उसमें थोड़ी बहुत अनियमितता देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं एमेरेंशियम। एमेरेंशियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह रेडॉन, रेडॉन तक इनका जो आंतरिक कोश है वो पूर्ण भरा हुआ है और इसके बाद यहाँ पर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है रेडॉन के बाद फाइव एफ सेवन सेवन एस टू। तो यहाँ पर हम देखें यह स्थायी विन्यास है। इसी तरह से हम देखें कि क्यूरियम, क्यूरियम में भी जो एक इलेक्ट्रॉन है वह फाइव एफ एट होना चाहिए, वहाँ पर न जाकर यह सिक्स डी वन में चला जाता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है रेडॉन के बाद five S seven, six D one तथा सेवन एस टू, यह विन्यास पाया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्यों का जो परमाणविक आकार है उसमें किस प्रकार की प्रवृत्ति ट्रेंड्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि एक्टिनाइडों की जो परमाणविक त्रिज्या तथा इनकी एम थ्री प्लस अवस्था में आयनिक त्रिज्या, इसमें क्रमिक रूप से ह्रास या कमी हमें दिखाई देती है और इसके पीछे भी जो कारण है वह होता है एक्टिनाइड आकुंचन या एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन। यहाँ पर हम देखते हैं कि साथ ही साथ चूंकि फाइव एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं और यहाँ पर उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन है फाइव एफ ऑर्बिटल के, तो उनका परिरक्षण प्रभाव काफ़ी कम होता है और इसकी वजह से लैंथेनाइड जो श्रेणी के सदस्य हैं उनकी तुलना में भी इनके परमाणु आकार में हमें क्रमिक ह्रास दिखाई देता है। इसके बाद हम देखते हैं इनकी ऑक्सीकरण अवस्था। लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों से बिल्कुल अलग, जहां पर हमने देखा था कि लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों की जो स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था होती है वो प्लस थ्री होती है। यहाँ पर जो एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्य हैं वो भिन्न-भिन्न परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर हम देखें कि और इसके पीछे कारण है यहाँ पर फाइव एफ ऑर्बिटलों या सिक्स डी ऑर्बिटलों तथा सेवन एस जो ऑर्बिटल हैं इनकी ऊर्जा में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है और इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिटल से दूसरे इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिटलों में शिफ्ट हो सकते हैं और इसलिए ये परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं। यदि हम देखें एक्टिनियम, तो एक्टिनियम केवल प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था शो करता है। इसी तरह से थोरियम यह प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था शो करता है। लेकिन इसके आगे यदि हम चलते हैं प्रोटैक्टिनियम, यूरेनियम, नेपच्यूनियम, प्लूटोनियम, इन यहाँ पर हम देखें तो ये प्लस सेवन तक, यहाँ पर plus, plus three, plus four, plus five, plus six तथा प्लस सेवन तक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद यदि हम आगे बढ़ते हैं जैसे क्यूरियम और उसके बाद बर्केलियम से आगे लॉरेंशियम तक जब हम चलते हैं तो पुनः प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था का स्थायित्व बढ़ जाता है और बाकी के जो बाद वाले सदस्य हैं वो ज़्यादातर प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था ही प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्यों के सामान्य अभिलक्षण। तो लेंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों की भांति ही एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्य हैं जो चांदी के समान चमकदार होते हैं, लेकिन चूंकि इनके आयनिक त्रिज्या में, परमाणु त्रिज्या में भिन्नता पाई जाती है, इसलिए इनकी संरचनाएं जो हैं वह भिन्न भिन्न प्रकार की होती हैं, क्योंकि इनकी जो धात्विक त्रिज्या है उसमें भिन्नता पाई जाती है और जो भिन्नता है वह लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों की तुलना में अधिक होती है और इसीलिए ये भिन्न भिन्न प्रकार की संरचनाएं प्रदर्शित करते हैं। यदि हम इनकी सक्रियता की बात करें तो ये बहुत ही अधिक सक्रिय धातुएं हैं, क्योंकि हम जानते हैं ये रेडियो एक्टिव भी हैं और इसलिए अत्यधिक सक्रिय होती हैं और इनकी सक्रियता तब और अधिक बढ़ जाती है जब ये सूक्ष्म विभाजित अवस्था में होती हैं, क्योंकि हम जानते हैं कोई भी धातु या पदार्थ जब सूक्ष्म विभाजित बारीक पाउडर के रूप में जब होता है तो उसमें उसकी जो टोटल सरफेस एरिया है वह बढ़ जाता है और इसलिए अभिक्रिया की दर भी बढ़ जाती है। ये भिन्न भिन्न अवस्था में विभिन्न पदार्थों के साथ क्रिया करते हैं और यौगिक का निर्माण करते हैं। इनकी कुछ अभिक्रियाओं को हम देखते हैं। जैसे यहाँ पर हम देखें कि सभी एक्टिनाइड सदस्य प्रायः उबलते हुए जल के साथ क्रिया करते हैं और ये यहाँ पर ऑक्साइड तथा हाइड्राइड का निर्माण करते हैं। इसके बाद हम देखें कि ये अधातुओं के साथ भी क्रिया करते हैं। बहुत सी अधातुएं जैसे कि हाइड्रोजन है, कार्बन है, सल्फर है, इनके साथ क्रिया करके ये संबंधित यौगिक का निर्माण करते हैं और यह जो अभिक्रिया है ये सामान्य ताप पर भी हो जाती है। इसके अलावा हम देखें ये HCl, जो HCl के जो अम्ल है तनु अम्ल, उसके साथ भी ये क्रिया करते हैं तथा हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। लेकिन इसके विपरीत ये जो प्रबल अम्ल हैं जैसे कि नाइट्रिक एसिड, इसके साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं या इनके साथ कम अभिक्रिया दर्शाते हैं। इसके पीछे कारण यह है कि जो नाइट्रिक ऑक्साइड है एक ऑक्सीकारक होता है और इसकी वजह से इन धातुओं की सतह पर ऑक्साइड की संरक्षी परत जम जाती है और इसकी वजह से ये अम्ल से प्रभावित नहीं होते हैं। इसके बाद हम देखें इनके चुंबकीय गुण, तो जिस विन्यास में हमें F में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं वो सभी सदस्य अनुचुंबकीय प्रवृत्ति दर्शाते हैं। यदि हम इनके चुंबकीय गुण को देखें तो ये लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों से अधिक चुंबकीय गुण रखते हैं। अब हम देखते हैं एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्यों की आयनन ऊर्जा, तो ये देखा गया है कि जो एक्टिनाइड श्रेणी के प्रारंभिक सदस्य होते हैं इनकी आयनन ऊर्जा लैंथेनाइड श्रेणी के सदस्यों के जो प्रारंभिक सदस्य हैं उनकी तुलना में कम होती है, क्योंकि यहाँ पर हम जानते हैं कि जो एफ ऑर्बिटल होते हैं उसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉनों का परिरक्षण प्रभाव कम होता है और चूंकि प्रारंभिक अवस्था में जब इलेक्ट्रॉन एफ ऑर्बिटल में भरने शुरू होते हैं तो उस समय इनका परिरक्षण प्रभाव और भी कम रहता है और इसीलिए इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान हो जाता है। तो इस तरह से यह हम देखें कि जो आंतरिक कोड पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका परिरक्षण प्रभाव कम होने की वजह से यहाँ पर जो बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन हैं उनको आसानी से ये बंधन के लिए उपलब्ध हो जाते हैं और इसलिए इनकी आयनन ऊर्जा का मान काफ़ी कम होता है। तो इस तरह से हमने लैंथेनाइड श्रेणी तथा एक्टिनाइड श्रेणी के सदस्यों के विभिन्न गुणों के विषय में जाना। अब हम जानते हैं d ब्लॉक तथा f ब्लॉक जो तत्व हैं उनके कहाँ कहाँ पर अनुप्रयोग होते हैं। वैसे इसका प्रारंभ में मैंने इसके विषय में बताया था, तो यहाँ पर हम कुछ विशेष अनुप्रयोगों को पुनः दोहरा लेते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो d ब्लॉक तत्व हैं उसमें खासकर जो लौह तत्व हैं यहाँ पर जैसे कि आयरन, तो ये जिनसे कि इस्पात का निर्माण होता है और हम जानते हैं किसी भी देश के के आर्थिक विकास के लिए इस्पात एक महत्वपूर्ण पदार्थ है और यहाँ पर इसका जो ये इस्पात जो है वो निर्माण सामग्री के अंतर्गत आती है और इसलिए जो हम देखें कि जो d ब्लॉक तत्व है ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर हम देखें जो आयरन है उसे हम उसके अयस्कों के रूप में, उसके ऑक्साइड के रूप में प्राप्त करते हैं और इस ऑक्साइड का फिर पहले अपचयन किया जाता है और अपचयन करने के बाद इसमें साथ ही साथ इसमें जो अशुद्धियाँ उपस्थित होती हैं उनको दूर किया जाता है और इस तरह से हमें जो कच्चा लोहा प्राप्त होता है और ये काफ़ी नरम होता है और इसलिए इसको काफ़ी मजबूती प्रदान करने के लिए फिर इसमें कुछ धातुएं जैसे कि कुछ मात्रा में कार्बन तथा क्रोमियम, मैग्नीज, निकल आदि धातुएं मिश्रित की जाती हैं, जिससे ये काफ़ी मजबूत तथा कठोर हो जाता है। इसके बाद हम देखें कि एक और सदस्य है जैसे टिटेनियम। टिटेनियम का ऑक्साइड, इसका उपयोग जो वर्णक उद्योग होते हैं, डाइज इंडस्ट्रीज होती है, वहाँ पर इनका उपयोग किया जाता है। इसी तरह से मैग्नीज डाइऑक्साइड, जिसका उपयोग आप जानते हैं जो हमारे ड्राई सेल होते हैं वहाँ पर ये विद्युत अपघट्य के तौर पर इनका उपयोग किया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि जो वर्ग 11 की धातुएं होती हैं, है ना, जहाँ पर कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ये सभी धातुएं, इन्हें हम मुद्रा धातुएं कहते हैं, क्योंकि इसका उपयोग मुद्रा के निर्माण के लिए किया जाता था। इसी तरह से हम देखें कि डी ब्लॉक तथा f ब्लॉक के बहुत से जो तत्व हैं उनका उपयोग उत्प्रेरक के तौर पर किया जाता है। जैसे कि सल्फ्यूरिक एसिड निर्माण की संपर्क विधि में वेनेडियम पेंटॉक्साइड का उपयोग किया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि पॉलीथीन के बहुलीकरण में मैंने बताया कि जिगलर नाटा उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है, जो कि टिटेनियम का ही एक यौगिक होता है। इसके अलावा हम देखें तेल के हाइड्रोजनीकरण के लिए निकल धातु का उपयोग किया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि एथाइन के ऑक्सीकरण के द्वारा जो एथेनॉल बनाने के जो वॉकर प्रोसेस होता है, वॉकर प्रोसेस में यहाँ पर palladium dichloride P D C L two compound का उपयोग किया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि फोटोग्राफी में फोटोग्राफी में सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग किया जाता है, जो कि प्रकाश संवेदी गुण रखता है और इस गुण का उपयोग यहाँ पर फोटोग्राफी में प्रकाश सुग्राहिता के कारण फोटो लेने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर पूरे डी ब्लॉक तथा f ब्लॉक तत्वों के विभिन्न गुणों को विस्तारपूर्वक जान लिया है।